लगाया हुआ है, उसके साथ साथ राहुल गांधी जिंदाबाद का टैटू भी इनके शरीर पे है और जोश काफी है यहाँ पे कांग्रेस के जो कर्मी हैं। हालांकि इम्फाल में जो रैली है वहां पे परमिशन नहीं दिया गया है। 25 किलोमीटर दूर इम्फाल से बाहर थौबाल जिले में राहुल गांधी का भारत जोड़ो यात्रा 2.0 उसका शुरुआत आज राहुल गांधी करने वाले हैं। वो इस वक्त हवाई जहाज में है, कुछ ही देर में यहाँ पे पहुंचेंगे। लेकिन उसके साथ उनके साथ साथ एक बड़ी जो डेलीगेशन है कांग्रेस का वो दिल्ली से रवाना हो चुके हैं। जितने भी बड़े कांग्रेस के नेता हैं वो सब एक साथ एक ही फ्लाइट में राहुल गांधी के साथ आ रहे हैं और नॉर्थ ईस्ट पे पूरा फोकस है। आप सोचिए मणिपुर जहां पे पिछले नौ महीनों से एथनिक क्राइसिस चल रहा है, राहुल गांधी पहले भी यहाँ पे आ चुके हैं, फिर से यहीं से शुरू कर रहे हैं। इसका एक पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है क्योंकि जहां एक और नॉर्थ ईस्ट के जितने भी राज्य थे वहां पे एक समय पे कांग्रेस का सरकार हुआ करता था। 2014 के बाद पॉलिटिकल जो स्पेस है वो कांग्रेस का सीमित होता हुआ दिख रहा है और कांग्रेस चाहती है कि 2024 के चुनाव से पहले एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी को नॉर्थ ईस्ट में रिवाइव किया जाए। यही मैसेज के साथ राहुल गांधी आज आएंगे। हालांकि कल जयराम रमेश ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि ये कोई इलेक्टोरल रैली है नहीं, ये एक आइडियोलॉजिकल एक विचार का रैली है। लेकिन एक चीज साफ है, जिस तरह का प्रिपरेशन है और जिस तरह का मैसेज कांग्रेस देना चाहती है, इससे आप कह सकते हैं कि 2024 की कांग्रेस की जो कैंपेन है इलेक्शन की, वो आज शुरू होने वाली है मणिपुर के इस भारत जोड़ो यात्रा 2.0 के रैली से। आशुतोष।
इस सेवा कार्यक्रम में बिजी हैं, लेकिन कांग्रेस पार्टी कह रही है कि देश भर में अन्याय हुआ है, उसके खिलाफ जो है वो न्याय यात्रा निकाल रहे हैं। मणिपुर से आज वो यात्रा शुरू भी करने वाले हैं।
देखिए, जिन लोगों ने, जो लोग अन्यायपूर्ण व्यवस्था का हिस्सा थे या कहूं कि अन्यायपूर्ण अव्यवस्था का हिस्सा थे, वो लोग न्याय की क्या बात करेंगे। जिन लोगों ने देश की 70 साल की आजादी के बाद इस देश में शौचालय तक महिलाओं को नहीं दिए, जिन लोगों के समय पर हद से ज्यादा भ्रष्टाचार था, जिन लोगों के समय पर 120 करोड़ के देश में केवल 11 करोड़ खाते थे, वो न्याय की बात करते हैं, वो न्याय की बात करते हैं। जिन्होंने, जो खुद अन्याय का हिस्सा रहे हैं, हर प्रकार का अन्याय उन्होंने किया है। और मैं आज वो दिन नहीं है क्योंकि चेतना जागृत करने का दिन है, इसलिए मैं उन सब चीजों को याद नहीं करना चाहती। हनुमान मंदिर में खड़ी हूँ और सिर्फ दो पंक्तियां उनके लिए, अपने लिए, पूरे समाज के लिए जरूर कहना चाहती हूँ कि बुद्धिहीन तनु जान के सुमिरो पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देहु देहु हरु कलेश विकार। सबके मन की कुंठाएं, कलेश, विकार को दूर करो भगवान। हम सबको बल बुद्धि विद्या का दान दो ताकि हम समाज को सुन, में शासन सुशासन को सुनिश्चित कर पाएं और न्यायपूर्ण व्यवस्था को स्थापित कर पाएं।
तो सबको बल, बुद्धि और विद्या मिले, इसी की कामना करते हुए केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखी दिल्ली के हनुमान मंदिर पहुंची हैं, जहां पर उन्होंने एक स्वच्छता अभियान में हिस्सा लिया। कैमरामैन नासिर खान के साथ मैं पीयूष मिश्रा, दिल्ली, आज तक।